नमस्कार दिन भर की हर खबर से आपको करने खबरदार मैं हूँ श्मीता सिंग्गुरुवार को सलमान खान जोदपूर कोट से जोदपूर सेंट्रल जेल जाते हुए दिखे थे और आद सलमान खान जोदपूर सेंट्रल जेल से निकल कर मुंबई जाते हुए दिखे क्यूंकि 48 घंटे बाद बॉलिवोड का टाइगर जेल के पिंजड़ से बाहर आ गया यह ताजा तस्वीर हैं जो मुंबई में सलमान खान के घर के बाहर की हम आपको दिखा रहे हैं आलकि जितनी बड़ी तादाद में उनके फैंस वहाँ पर आ गये थे उस वज़े से उस सड़क पर चलना मुश्किल हो गया था लेकिन अब जो गाड़ी आप देख रहे हैं दरसल कई बड़े लोग जो वहाँ पर मिलने पहुँच रहे हैं उसी क्रम में कट्रीना कैफ उनकी लंबे समय से दोस्त रही हैं वो वहाँ पर पहुँची जोदपुर सेशन्स कोट ने सलमान को जमानत पर रहा कर दिया और कुछ ही देर पहले मुंबई में अपने घर पहुँचे जिसके बाद वो अपने घर की बालकनी पर परिवार के साथ आए भावुक हो गए आई ये सारी तस्वीरें आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में अब यहाँ पर थोड़ी सी जलक दिखाई शुरू देनी हुई है और ये देखिए आप सलमान खान के लिए जो फैंस इंतिजार कर रहे हैं उनके लिए खुश खबरी है सलमान खान जल्दी इसी बैलकनी से अपने जितने भी फैंस हैं उनका अभिवादन करेंगे और फैंस का अभिवादन कर रहे हैं सलमान के साथ उनके बॉडिगार्ट शेरा भी दिखाई दे रहे हैं और आप वेख सकते हैं सलमान खान अपनी बैलकनी दरसलिए ये बैलकनी मुंबई में बैलकनी एक ऐसी खिड़की होती है जहां से लोग उन सितारों का एक जीवंत दर्शन करत हैं जिन्हें आम दिनों में वो फिल्मी परदे पर ही देखते हैं सलमान खान भले ही दो रात जोदपूर सेंट्रल जेल में गुजार चुके थे लेकिन जाहिर है उन्हें मालूम था कि जेल के बाहर उनके फैंस उनके लिए किस तरह की दुआएं कर रहे हैं यहां तो के सभी सदस्यों को अपने साथ रखा उनके पिता उनकी मा सब नजर आ रहे हैं यहां पर और अपने भांजे को भी गोदी में उठा कर ही निकले थे वो और उस मुंबई एपोर्ट जब पहुंचे थे और उसके बाद से यहां पर भी वैसी ही तस्वीरे चाहे स्टार कितना भी बड़ा हो जाए उसे मालूम है कि धरातल पटिका रहना अपने फैंस से घिरा रहना वही आखिरकार सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है इसलिए पहले हाथ उठाकर उन्होंने अभिवादन किया है शुक्रिया किया है और उसके बाद एक इशारा सा किया कि वो सोना चाहते हैं वो आराम चाहते हैं जेल में भले ही कितना भी स्पेशल ट्रीटमेंट दे दिया जाए लेकिन आखिर जेल की रोटी जेल का पानी जेल की जमीन वहां नीद मिल पाना मुम्किन नहीं हमारे साथ हमारी समवदाता शिवांगी वहीं से सल्मान खान के घर के बाहर से जुड़ी हुई है शिवांगी दिवानगी का ये आलम नया नहीं है सल्मान खान के लिए जिस तरीके से वो परदा उठा और उसके बाद सल्मान खान आए फैंस अब वहां से जा चुके हैं या अभी भी डटे हैं बिल्कल शुयता सल्मान खान के लिए जो फैंस की दिवानगी है वो कभी भी कम नहीं होती और जैसे ही उन्हें पता चला कि जमानत मिल गई है सल्मान खान को यहां पर ढोल नगाड़े बजने शुरू हो गए और सल्मान जब शाम को यहां पर आए और जैसे ही उस बैलकनी से परदा हटा यहां का नजारा जो था वो किसी जश्न से कम नहीं था यहां पर आतिश बाजी हुई यहां पर जोरदार नारे बाजी हुई यहां जोरों से लोग सल्मान के गाने गा रहे थे भाई जान भाई जा है वो यहाँ पर मौझूद है सल्मान ने खुद उन विज्वल्स में आपने देखा होगा कि एक जेस्टर किया जहाँ पर उन्हों ने आपने फैंस को कहा कि आप लोग घर जाईए आराम कीजिए सो जाईए लेकिन उसके बावजूद फैंस जो है यहाँ पर मौझूद है कुछ लोग जो है वो चूप गए सल्मान को नहीं देख पाए तो वो यहाँ पर आकर पूछ रहे हैं कि क्या सल्मान वापस एक बाहर आएंगे और जैसा कि आपने बताया कि जो बच्चा था जो आहिल अर्पिता का बच्चा है वो कहीं न कहीं बहुत ही उनके जिंदगी में महत्वर रखता है और इसे के साथ आपको अब एक जानकारी देदे कि अभी अभी कट्रीना कैफ जो है वो गैलेक्से अपार्टमेंट पहुची है कट्रीना जो है वो उनकी पारिवारिक मित्र है और इस जोद्पूर कोड के सुनवाई के पहले दो तिन दिन पहले ही कि वो सल्मान खान की छोटी बहन अर्पिता खान के साथ मुंबई की सिद्धी विनायक मंदिर पहुची थी जहां से उन्होंने बापा से आराधना की थी कि सल्मान खान के लिए जो है ये रिहाई जो है ये जमान जो है ये जरूरी है और वहाँ पर जाकर उन्होंने किस तरह से पूजा अर्चना की थी तो कुल मिलाकर गैलेक्सी के बाहर का एक बर मैं नजारा भी आपको दिखाना चाहूंगी फैंस देख सकते हैं चुरता अभी भी मौजूद है पुलिस के लिए काफ़ी मुश्किल भरा ये दोर रहा क्योंकि सल्मान के फैंस को रोक पाना जो है वो मुश्किल होता है यहाँ पर फैंस जो है वो पुलिस के सुनते नहीं ट्राफिक जाम हो जाता है सल्मान का घर जो है मुंबे के बांदरा इलाके में है प्राइम लोकेशन है और ऐसे में कहीं न कहीं अभी भी फैन्स जो हैं वो घर जाने को तयार नहीं है और अभी भी सारे फैन्स जो हैं वो सलमान खान की एक जलक पानी का इंतजार कर रहे हैं जो कि शायद अब मुम्किन नहीं है क्योंकि दो दिन जेल में बिताने के बाद उनके फैंस के लिए खुशी की बात है और बॉलिवोड के लिए ये चैन की सांस है क्योंकि सल्मान खान की बेल बॉलिवोड इंडिस्ट्री के लिए हजार करोड रुपए का बेल आउट पैकेज बन कर आई है आप जोथपूर सेंटरल जेल के बाहर के तस्वीर देख रहे हैं यहां पर कितना जबर्दस क्राउड मौजूद है और तयार यहां पुलिस की यहां पर देख रहे हैं यह जिपसी निकलती हुई दूसरे जिपसी उसके ठीक पीछे यानि अब किसी भी वक्त सल्मान की कर रहे थे फूल हाथ में लिये हुए इसके लाब अबनारों के साथ सल्मान को किता प्यार करते इस बात का इसहार कर रहे थे वही उनके ज़रक में भी दिखाई दिया और सल्मान सेंट्रल जेल से जमानत पर रहा हो गए है गुरुवार को जेल और शनिवार को बेल बॉलीवुट का टाइगर 48 घंटे में जेल का पिजरा तोड़कर पाहरा गया जोदपूर के सेशन्स कोट ने दोपहर तीन बजे सल्मान को जमानत देने का फैसला किया शाम पाँच बजे से चंद मिनिट पहले सल्मान का बेल और जोदपूर सेंट्रल जेल पहुँच गया सल्मान के बॉडिगाड शेरा और दोनों बहने बेल और लेकर जेल पहुँच चुकी थी बेल आडर मिलने के बाद सल्मान की रहाई की आपचारिक दाएं पूरी की जाने लगी इसी दोरान जेल के बाहर पुलिस को सल्मान के फैंस को काबू करने में काफी मशक्कत करनी पड़ी सल्मान खान ने जेल डी आईजी से बादशीत की और कुछ करमचारियों से हाथ मिलाया गरीब पौने छे बजे पुलिस की सुरक्षा में सल्मान की कार जेल परिसर से बाहर निकली जेल से बाहर आए सल्मान कार की अगली सीट पर वैठे थे जेल से अरपोर के रास्ते में जगा जगा सल्मान के फैंस उनकी एक जलक पाने के लिए बेताब हुए जा रहे थे पीचे जो फैन फॉलूइंग है छोटी बच्ची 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 हुई है और पीचे-पीचे सल्मान का काफला जा रहा है कुछी देर में सल्मान की कार जोदपूर एरपोर्ट पर पहुँच गई और सल्मान कार से नीचे उतरे सल्मान को उनके बॉड़िगार शेरा एरपोर्ट के अंदर ले गए जहां चार्टर विमान पहले से तयार था कुछी देर बाद सल्मान को लेकर चार्टर प्लेन ने मुंबई के लिए उडान भरी पूरे फैंस की जो तादाद थी वो एरपोर्ट के बाहर बहुत जादा थी यहां पर वो सिर्फ नस फूल बेचा रहे थे रस्ते पर बलकि जैसे ही सल्मान की गाड़ी यहां एरपोर्ट के पास पहुँची वो यहां पठा के फोड़ने लगे यहां पर उनकी गाड़ी को घुसने में भी थोड़ा समय लग रहा था इसे बीच मुंबई में सल्मान के घर गिलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर सुरफशा वेउस था टाइट कर दी गई रात खरीब आठ बजे सल्मान खान मुंबई पहुँच गए और इस तरह सल्मान खान के जोदपूर जेल का 48 घंडे चले प्रवास का दो एंड हुआ वो भी पूरे काईदे कानून के साथ जोदपूर की सेशन्स कोट से जमान तो मिलने के बाद सल्मान खान के लिए किसी बेल आउट पैकेज से कम नहीं है सल्मान से जुड़े बॉलिवूड के तमाम प्रोजेक्ट पर खरीब 1000 करोड का दाम लगा था सल्मान इन दिनों लगभग 120 करोड रुपए के बजट से बन रही रेस 3 की शूटिंग कर रहे है सल्मान इसी साल जून में लगभग 210 करोड के बजट में बन रही भारत की शूटिंग भी शूटिंग भी शूटिंग भी शूरू करने वाले है इसके लावा सल्मान का नाम अब तक बिग बॉस के अगले सीजन के लिए तैह है सल्मान खान का एक और टीवी शूट दस का दम भी जल्द ही टीवी पर आने वाला है सल्मान की जेल से रहाई ने बॉलिवूड की सांसे में लटाई हैं जो पिछले दो दिनों से उखड़ी उखड़ी सी नजर आ रही थी क्योंकि हम सल्मान खान उनकी पुरी पैमिली के बहुत बहुत शुक्र गुजार है पुरी इंडस्री उनको लाइक करती है जो पुरा परिवार जिस तरीके से जरुत मंदों को और इंडस्री में और इंडस्री के बाहर जिस तरह से हिल्प करती है एमोशनली हम सल्मान और उनकी पुरी फैमिली के साथ जुड़े हैं मैं शुकूर बजार हूँ जो डीश लिए डीका की उन्होंने शुकूर बेल दी पैसा उसमें लगा हुआ है तमाम देश में आज लोग उनके लिए प्रातना कर रहे थे उनकी सब की प्रातना कुबूल हुई सल्मान खान दो दिन जेल में रहने के बाद अब जेल से बाहर आ चुके हैं लेकिन वो कोट की अजाज़त के बगएर विदेश नहीं जा सकते और अब उन्हें साथ मई को जोदपुर सेशन्स कोट में पेश होना है जहां अब दोबारा से उन पर काला हिलन शिकार मामले का केस चलेगा जोदपुर से मौसमे सिंग, विद्या और मिनाश्षी कांडवाल के साथ शरत कुमार आज ताग इससे पहले की जमानत मिलने के बाद जेल में बन सल्मान को पता चलती उससे पहले ही फैंस के बीच खुशकबरी के तरह पहुँच चुकी थी सल्मान की जमानत की बाद सुनकर उनके फैंस के पाउं जमीन पर नहीं थे जोद्पूर सेशन्स कोर्ट से लेकर सेंट्रिल जेल तक और मुंबई में सल्मान खान के घर तक हर जगे उनके फैंस उनका स्वाग से स्वागत करने के लिए बेचेंट स्वागत नहीं करोगे आप हमाना सल्मान खान की जमानत मानों के फैंस के लिए इत का चांद हो गए जोद्पूर कोट के बाहर फैंस को जैसे ही मुमांगी मुराद पूरी होने की खुशखबरी मिली उनके खुशी का ठिकाना नहीं रहा सल्मान खान दो दिन जेल में रहे और उनके फैंस जेल के बाहर ढटे रहे कोट से सल्मान को जमानत के ख़बर मिलते ही जोद्पूर सेंट्रल जेल के बाहर फैंस की दीवाली हो गई अजय को देखें उदर पटाके बगने लगे हैं धड़ादर पटाकों की धूम आपको मैंने बोला था यह एक तरह से दिवाली है और जाहिर तोर पे उनके लिए यह किसी दिवाली से कम नहीं है अपने चहेते सूपरस्टार के जेल से रहाई को सेलिबरेट करने में उनके फैंस ने कोई कसर नहीं छोड़ी देश भर में जश्नी की तस्वीरे सामने आने लगी मुंबई में गलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर सलमान के फैंस पोस्टर लेकर खुशी से जूमने लगे और अपने भाईजान की तारीफ में कसी देगणने लगे बहुत अच्छा लग रहा है हमने बहुत दुआ करे कि सलमान भाई छूड़ी आवे पतना से सलमान की राखी बहन सबा और फरा जो सलमान के जेल जाने के बाद से अंशन पर बैठी थी वो भी अपने राखी भाई की जमानत के खबर सुनकर तालियां बजाने लगी दोनों ने मिठाई खा कर अपना वरत तोड़ा सलमान को अभी जमानत मिली है लेकिन उनके फैंस इसी में खुश हैं आगे जो होगा देखा जाएगा फिलहाल तो सलमान के फैंस को इसे खुशी में जिन्दगी की किक नज़र आ रही है दूनके पर्टी मेरे दर ऑसे खुशा है विल्कोल अभाद वाया था दिल से रंग लाई है क्योंकि हम दो दिन से पेट कर रहे हैं दो दिन से हमने कुछ ने खाया सर थाइगे का कुछ नहीं विगाज सकता है वग को कुछ नहीं भी का सकता है सल्मान खान का उनके फैंस ने स्वैक से इतना जोरदार स्वागत किया जिसकी उमीद शायद सल्मान ने भी नहीं लगाई होगी शायद फैन होने की शर्थ ही यही होती है कि चाहे कुछ भी हो जाए अपने सूपरस्टार से दीवानगी की हद तूटनी नहीं चाहिए सल्मान को मिली जमानत में उनके वकीलों की तीन दलीलों ने बहुत एहम भूमिका निभाई जिसमें पहली दलील ये थी कि ये साबित नहीं हो सका कि काला हिरन को सल्मान नहीं अपने लाइसेंसी रिवॉल्वर से मारा था दूसरी दलील ये थी कि गवाहों के बयान पर भरुसा नहीं किया जा सकता जबकि सल्मान ने तीसरी दलील दी कि पोस्ट मॉटम के लिए हिरन की हड्या ही भीजी गई थी सल्मान खान के वकीलों की दलील से सेशन्स कोट के जज तो संतुष्ट हो गए लेकिन कोट के फैसले से बिश्णूई समाज संतुष्ट नहीं है सल्मान खान जमानत पर छूट चुके और जेल से निकल कर मुंबई पहुँच गए बॉलिवूट के भाईजान की रहाई पर उनके फैंस के खुशी का ठिकाना नहीं लेकिन सल्मान की रहाई पर हर कोई खुश नहीं बिश्णूई समाज ने सल्मान खान को पांच साल की सजा होने पर पठाके फोड़ कर खुशी मनाई थी लेकिन आज सल्मान को जमानत मिलने के बाद वो मायूस है सल्मान को जमानत मिलने के बाद विश्णोई समाज ने हाई कोट का दर्वाजा खट-खटाने की तयारी कर ली है विश्णोई समाज सल्मान खान की जमानत पर नाखुश है लेकिन खानून भावनाओं की आधार पर फैसला नहीं सुनाता जोदपूर सेशन्स कोट के जजज ने सल्मान खान को जमानत देने से पहले उनकी सजा के ओर्डर की कौपी को पढ़ा इसके बाद आज सुनवाई के लिए आने से पहले सेशन्स कोट के जज रविंदर जोशी ने सल्मान को सजा सुनाने वाले सीजियम कोट के जज खतरी से मुलाखात की खरीब साड़े दस बजे सुनवाई शुरू हुई और जजज ने एक बार फिर से दोनों पक्षों की तलीले सुनी तलीले सुनने के बाद जज ने लंच के बाद सल्मान की सजा को सस्पेंड करते हुए जमानत देने का फैसला सुना दिया सेशन्स कोट ने 25-25 हजार रुपए के निजे मुचलके पर सल्मान को जमानत दी है और जमानत के साथ कुछ शर्टें भी जोड़ी है जैसे कि सल्मान को विदेश जाने से पहले कोट से अनुमती लेना जरूरी है सल्मान को इस दोरान अगली जब भी अपील की हेरिंग शुरू होगी क्या उस दोरान सल्मान को आना पड़ेगा अदालत में क्या वो जिस तरह से ट्राइल कोट में आना पड़ता है क्या एपिलेट कोट में भी आना पड़ता है कोट में सरकारी वकील ने सल्मान की जमानत का पुर्जोर तरीके से विरोध किया था लेकिन कोट को सल्मान के वकीलों की दलीलों में ज्यादा दम लगा और सल्मान को जमानत मिल गई कानून के जानकार बताते हैं कि सल्मान को जमानत मिलने के फैसले से कोई हैरानी नहीं हुई सल्मान खान जमानत पर रिहा हो चुके हैं और मुंबई पहुँच चुके हैं अब काला हिलन शिकार मामले में उन पर दोबारा से सेशन स्कोर्ट में सुनवाई होगी और फैसला कब और क्या आएगा ये कहां नहीं जा सकता लेकिन एक बात जो कही जा सकती है वो ये कि सल्मान की रहाई ने बॉलिवुड को एक हजार करोड रुपए के नुकसान से बचा लिया मौसमी सिंग के साथ शर्द कुमार जोदपूर आज ता सल्मान खान को मिली जमानत पर उनके फैंस खुशी जता रहे है और बॉलिवुड रहत की सांस ले रहा है लेकिन सल्मान के लिए ये सिर्फ वरी रहत है क्योंकि उन्हें जमानत भले ही मिल गई हो लेकिन वो अभी भी कानून के मुझरिम हैं और जोदपुर की सेशन्स कोर्ट में साथ मई को बतौर मुझरिम पेश होंगे विवाद और फिर जेल ये सल्मान के लिए कोई नई बात नहीं है दिल्चस्प ये है कि ज्यादतर विवादों के लिए सल्मान मीडिया को गुनहगार ठहराते हैं लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि कोट ख़बरों से नहीं कानून से चलता है बहराल सल्मान को कई बार जेल में रहना पड़ा है और कई तरह की समस्याएं जेलनी पड़ी है आईए सुनते हैं जेल की कहानी सल्मान की जुबानी कुए करें झांते हैं को कि अलते हैं कि जुके कानो बगड़ी इतमत अवärकिस। okay stupid question gets that kind of answer but you talk about like you had a lot of thinking time to put your life back on track and all that none of that blank i was chilling my only tension was the bathroom that was it and um it's been in but three four times i've gone in and out in and out in now so oh my god it's uh well if you if somebody wants to put you in you go on quietly when you know that you haven't done it you're going with your head high and did you share it like share the space with a lot of people yeah police custody here for the accident thing um yeah there were like this nine or twelve rooms everybody was everybody had nine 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 ten ten people in one one bathroom one toilet so that was and then the rest of the place when you go to uh central jail when you go to uh judicial custody you get your own suite there i wouldn't quite call it a suite but if that's what you want to call it who used to come and visit you the most when you're not allowed anyone they're once a week so you get one candy will get you chai in the morning then you won well the same guy will come get you lunch there's one guard outside and then you get this one mug that you have your chai and then you wash and you have your water and then you have your dal chow whatever and then you use it to take a shower no food from outside you use it to take a shower you use it to whatever you want and what happened to your bodybuilding at that time well i was doing lots of push-ups and crunches and stomach and all that stuff i just woke up twice a day do you think you're misunderstood no not really um i know people a lot of people say that but uh i think i've just been written badly about they know off me they don't know me if they want to make a judgment on me because um i'm not available to them or i don't talk very much to them is their opinion and everybody's entitled about the media yeah this section of the media if i was so bad and what they've written about me all throughout then today i won't have been it's been 19 years me in the film ministry i won't have been here do you feel happier with the media at the moment because uh you seem to be clearing the air through it a little bit at the moment yeah there is you know that that one section of it that the dada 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 whenever something happens you start off with you know with the first incident that happened and then you take it through go the accident kia yeah hunting case that case this case you don't even know what one percent of the truth is just because i cannot say things i will not say things but you've chosen to be silent no a lot of the time yeah because these are the spoken i mean about anything or anybody yet i don't need to and i will not you have your own dignity you have your own um loyalties your own priorities in life and i choose not to speak about these because when you're speaking about somebody else you know you don't have the right to speak about anybody else i can only say this is what i feel but if it involves somebody else then i have no right to talk with that person you can do it you can do it if you have a fight i have no right to talk so you can't do it you can't do it you know it's going to react to that लेकिन अब घर के बाहर नहीं जाता हूं क्योंकि हर जगा प्रेस होती है तो अब जो भी होता है घर गेंदर होता है अभी तक जो लाइफ जो जी है जो लाइफ जो देखी है उसका शुक्र अधा करना और ना शुक्र नहीं बना और कि अगर नहीं से सब चिन भी जाए तो भी कोई मैंनो कोई अगम नहीं रखना इसके उपर क्योंकि कितने लोगों ने ऐसी सिंदगी देखी होगी यानि कभी देखा सो रहे हुआ और आप जागे देखा कि मेरी शादी हो चुकी है नहीं यह सपना तो नहीं आता है लेकिन मुझे यह सपना ज़रूँ आता है कि मेरे बच्चे पैदा हो गए जे और शादी कभी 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 आता है तो मैं चौंक के ओड़ जाता हूं हाला कि नहीं उटना चाहिए मुझे यह सपने में वह सपना भी साकार हो जाएगा अब बहुत जल दिया बहुत लेट वैसी मुझे से लगता कि काफी लेट हूं है लेकिन इसको जितना लेट कर सकता हूं जो मेरी कपैसिटी है वह तर आई ट्राइ करूंगा जरूर करूंगा बट अभी ऐसा लगता है कि इतने सारे लोग यह सवाल पूछ रहे हैं मुझसे कि उनको मेरी शादी से बहुत लगावे बहुत इंट्रेस्ट है तो मेरा एक मश्वरा है कि अगर मेरी शादी से इतना आपको इतने रिशाद में इतने इंट्रेस्ट है तो आप एक आद और क्यों नहीं कर लेते हैं